Hello everyone, welcome to success with RAI academy. अभी हाल ही में ब्रिस्बेन को 2032 ओलंपिक खेलों की मेजबानी सौंप दी गई है। तो आज के इस वीडियो को हम कवर करेंगे और जानेंगे कि किस तरीके से ये खेल आयोजित होता है। तो आज का हमारा टॉपिक है कि ब्रिस्बेन 2032 ओलंपिक खेलों की मेजबानी करेगा। वर्ष 2032 ओलंपिक के मेजबान के तौर पर ब्रिस्बेन के नाम की पुष्टि के लिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सदस्यों द्वारा 21 जुलाई 2021 को टोक्यो में 138वें आईओसी सत्र में मतदान करने की उम्मीद है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी कि आईओसी के कार्यकारी बोर्ड ने 10 जून 2021 को वर्ष 2032 के ओलंपिक की मेजबानी के लिए ब्रिस्बेन के नाम को प्रस्तावित करने का निर्णय लिया है। कार्यकारी बोर्ड का यह निर्णय ओलंपियाड खेलों के लिए फ्यूचर होस्ट कमीशन की एक रिपोर्ट पर आधारित था, जिसने हाल के महीने में ब्रिस्बेन 2032 परियोजना का विस्तृत विश्लेषण किया है। अब इसकी मुख्य विशेषताएँ क्या हैं? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सदस्यों द्वारा 21 जुलाई 2021 टोक्यो के 138वें इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी सत्र में मतदान करने की उम्मीद है ताकि इसकी पुष्टि की जा सके। आईओसी के अध्यक्ष ने कार्यकारी बोर्ड की बैठक के बाद यह पुष्टि की है कि ब्रिस्बेन को टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन से पहले 21 जुलाई की बैठक में वर्ष 2032 ओलंपिक की मेजबानी का अधिकार दिया जा सके। जब फरवरी 2021 में आईओसी ने इसे पसंदीदा उम्मीदवार के तौर पर नामित किया तो इस ऑस्ट्रेलियाई शहर को टूर्नामेंट की मेजबानी के लिए फास्ट ट्रैक पर रखा गया था। आईओसी बोर्ड के इस सर्वसम्मति निर्णय का श्रेय ब्रिस्बेन 2032 के साथ साथ ऑस्ट्रेलियाई ओलंपिक समिति और उनके सहयोगियों द्वारा किए गए वर्षों के कार्यों को दिया जा सकता है। यानी कि बहुत प्रयास कर रहा था ऑस्ट्रेलिया कि उसे ये मेजबानी मिले। जनवरी 2021 तक यह लगभग स्पष्ट हो गया था कि ब्रिस्बेन वर्ष 2032 की तैयारियों की उन्नत स्थिति में आ गया है। फ्यूचर होस्ट कमीशन के अध्यक्ष क्रिस्टीन क्लॉस्टर एसन ने कहा है कि आयोग ने इस शहर और क्षेत्र के लिए सामाजिक और आर्थिक विकास योजनाओं के लिए सहयोगात्मक साझेदारी के माध्यम से ब्रिस्बेन 2032 परियोजना के लिए मिलकर काम किया है। भावी ओलंपिक खेलों की मेजबानी का चयन कैसे करता है आईओसी? ओलंपिक खेलों के भावी मेजबानों का चयन करने के लिए आईओसी के पास एक नया लचीला दृष्टिकोण है। दो फ्यूचर होस्ट कमीशन यानी कि ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन अब स्थायी रूप से शहरों, क्षेत्रों, देशों और उनकी संबंधित राष्ट्रीय ओलंपिक समितियों के साथ ओलंपिक और युवा ओलंपिक खेलों की मेजबानी करने की उन्नति उनकी महत्वाकांक्षाओं के बारे में खोजपूर्ण गैर प्रतिबद्ध चर्चा के लिए काम करता है।
पृष्ठभूमि की बात कर लेते हैं कि आईओसी एक व्यवहार व्यवहार्यता आकलन ने इस बारे में यह पुष्टि की थी कि ब्रिस्बेन 2032 एक लक्षित वार्ता शुरू करने के लिए उनके सभी मानदंडों को पूरा करता है। आईओसी के कार्यकारी बोर्ड ने तब 24 फरवरी 2021 को एक लक्षित संवाद 2032 शुरू करने और ब्रिस्बेन को एक पसंदीदा मेजबान के रूप में आमंत्रित करने का निर्णय लिया है। मार्च 2021 में वर्चुअल एक सत्त्र में आईओसी सदस्यों द्वारा भी इसका समर्थन किया गया था। तो ये आज का वीडियो था जिसमें 2032 की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया ब्रिस्बेन करेगा और इसकी वोटिंग होगी 21 जुलाई 2021 को। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।